हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज हम अपने इंग्लिश के यूनिट दो पर हैं। इस पोएम का नाम है टीम वर्क, ठीक है बच्चों। तो आज हम पढ़ेंगे वर्क, ठीक है। तो इससे पहले हमने यूनिट एक पूरी की थी, क्लास फिफ्थ की ये बुक है, ठीक है। तो सभी बच्चे ध्यान देंगे और पोएम की मीनिंग भी समझेंगे और प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण कैसे करना है वो भी हम इसमें देखेंगे, ठीक है। तो यूनिट दो है, सेकेंड यूनिट है। तो टीम वर्क पोएम का नाम है। Do you like to work and play with others, ठीक है। आपको पसंद है क्या औरों के साथ खेलना, ठीक है ना, और काम करना, मतलब एक साथ आप काम करना चाहते हैं या आप अकेले काम करना पसंद करते हैं, यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो एक साथ काम करें क्या होती है, यूनिटी होती है, ठीक है ना। जैसे अकेले खेलते हैं कुछ बच्चे, कुछ बच्चे एक साथ ग्रुप में खेलते हैं, तो टीम वर्क होना चाहिए। टीम वर्क में क्या होता है, एक यूनिटी रहती है और काम जल्दी से आसानी से होता है, ठीक है। इसी पोएम में यही बताया गया है, इस पोएम में यही बताया गया है, ठीक है बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए बच्चे एक साथ खेल रहे हैं, ठीक है। ये बास्केटबॉल होती है, ये बास्केटबॉल खेल रहे हैं और यहाँ पर जो खेल रहे हैं ये बच्चे देखिए ये भी खेल रहे हैं। ये रिले रेस होती है। कौन सी रेस होती है? रिले रेस, ठीक है। ये डंडा जैसे पकड़ा है जो इसने, आ, लड़की ने पकड़ा है, देखिए छोटी बच्ची ने, तो ये पास कराना पड़ता है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं बच्चों? इसको बोलते हैं रिले रेस। तो इस पोएम में इसके नाम आएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Let's and dance, ठीक है बच्चों। तो इसको गाओ और चलिए इसको गाते हैं और डांस करते हैं, इसका मतलब ये है, ठीक है। सिंग मतलब गाना एंड डांस मतलब नृत्य करना या डांस करना, ठीक है। Team work, team work, together we can make our dream work, then we will share the joy of what we have done, what we have, ठीक है। एपोस्ट्रोफी एस लगा, वी ई लिखा है ना, तो इसका मतलब है वी हैव, ठीक है। जैसे यहाँ पर इसका मतलब we will, ठीक है ना। टीम वर्क एवरीवन, ठीक है। <clears throat> फिर अगला देखिए, इट्स, इट इज, या इसको इट्स बोलते हैं, it is, it is fun to shoot the basketball through the hoop, but if nobody passes then nobody shoots and the relay race just can not, can not मतलब can't, can not go on if nobody wants to pass the baton, ठीक है। एक बार पूरी पढ़ लेते हैं। We were, ठीक है, वी आर लिखा है यहाँ पर, we were या we are, sorry we are इसको बोलेंगे, we are the part, we are, ठीक है ना, we were नहीं वी आर, ठीक है। जैसे you are, we are helping verb है, वी के साथ आर लगा है एस के साथ, ठीक है। We are the parts that make up the whole and we have got our eyes on a common goal. Sometimes it can be a big plus when a you और ए मी बिकम्स एन अस, ठीक है। तो यहाँ पर एपोस्ट्रोफी एस, देखिए यहाँ पर सी ए एन के बाद ऊपर कॉमा, इसको एपोस्ट्रोफी बोलते हैं और टी लिखा है, तो इसका मतलब है can not, ठीक है, can not. इसको पूरा लिखेंगे बाद में, तो इसको आप पहले पढ़ लीजिए, ठीक है। तो पोएम आपने पढ़ दी।
टीम वर्क, टीम वर्क मतलब एक साथ काम करना, एक साथ काम करना, टुगेदर मतलब एक साथ, टीम वर्क का मतलब है एक साथ काम करना, ठीक है, एक साथ काम करना। टुगेदर का मतलब यही है, लेकिन टुगेदर मतलब एक साथ होता है, वर्क इसमें नहीं जुड़ा है। Together we can make our dream work, एक साथ हम अपने जो सोचा वो हमने, हमने काम जो सोचा है, जो कार्य करने का सोचा है, ड्रीम वर्क में जो हमने सोचा है उसको हम क्या कर सकते हैं, पूरा कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जो काम हम करना चाहते हैं उस काम को हम पूरा कर सकते हैं, इस लाइन का मतलब ये है, ठीक है, समझ में आ गया। तो कार्य ड्रीम वर्क का मतलब यहाँ पर कोई काम हम पूरा कर सकते हैं, ठीक है, जो हमने सोचा है उस काम को हम पूरा कर सकते हैं, ठीक है। Then we will share the joy of what we have done, ठीक है, फिर हम अपने जो आनंद जो हमें आया है हम उसको शेयर कर सकते हैं, आपस में बता सकते हैं, एक साथ काम करके ना। अगर कोई खेल हम खेल रहे हैं, एक साथ खेल रहे हैं, अगर हम उसमें जीत गए तो हम उसके आनंद को हम क्या कर सकते हैं, आपस में बता सकते हैं, ठीक है। कोई एक खिलाड़ी उसमें नहीं जीतता है, बल्कि क्या होती है, पूरी टीम उसमें जीतती है, ठीक है ना, पूरी टीम उसमें जीतती है। Then we will share, हम आपस में बात कर सकते हैं कि हम जीत गए, और what we have done, और हमने जो हमने क्या किया है हम आपस में शेयर कर सकते हैं, और अपने आनंद को भी शेयर कर सकते हैं कि हमें मजा आया है, ठीक है ना। आपस में बात करते हैं ना आप लोग। टीम वर्क एवरीवन, ठीक है ना, एक साथ सबके साथ काम करने का जो हमने कार्य किया है, जो जीतने काम किया है, उसको एवरीवन सबके साथ हम क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। एवरीवन मतलब सबके साथ, टुगेदर मतलब भी एक साथ होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसका मीनिंग है, कुल मिलाकर इस पैरे में बात हुई है कि एक साथ जो हम काम करेंगे और वो काम हमारा पूरा होगा, ठीक है, उस काम को हमने जो पूरा किया है उसकी खुशी जो हमें होगी उसको हम आपस में क्या करेंगे, शेयर कर सकते हैं। इसका मतलब ये है, या शेयर का मतलब क्या होता है, आपस में बात कर सकते हैं ना, ठीक है, ठीक है। जैसे हम आपस में क्लास में बात करते हैं कि आज हम मैच जीते, आज हमने ये खेला, ठीक है ना। It is या it's, it is fun to shoot the basketball through the hoop. यह कितना फन है, मतलब कितना आनंददायक है एक बास्केटबॉल में, ये एक बास्केटबॉल के हुप में थ्रो करना। अब ये आपको यहाँ पर समझ आना चाहिए हुप क्या है। तो देखिए इसको हुप बोलते हैं, ये जिसमें ये बॉल है, ये बॉल है, बास्केटबॉल है ये, ठीक है, और ये हुप है जिसमें ये डालना है, ठीक है ना। इसको देखिए एक साथ इसको ये फेंकेगा ऊपर को, ये लड़की फेंकेगी और ये इसको यहाँ डालेगा हुप में, इसको हुप बोलते हैं ये वाला, ठीक है। तो कितना आनंददायक है इसको हुप में डालना। But if nobody passes then nobody shoots, अगर इसको कोई पास ना कराए और कोई इसको शूट ना करे, कोई मारे नहीं, तो इस बॉल को डालना मुश्किल हो जाएगा, है ना, क्योंकि अकेले काम नहीं हो सकता ना। कोई इसको क्या करेगा, पुश करेगा, जैसे वॉलीबॉल में होता है ना, वॉलीबॉल में होता है या क्रिकेट में भी एक साथ खेलते हैं, अकेले गेम नहीं है ना ये, ठीक है, अकेले का ये क्या नहीं है, खेल नहीं है। कोई इसको पुश करेगा तो थोड़ा हेल्प होगी और दूसरा वाला इसको क्या करेगा, हुप में डालेगा या उस बास्केट में डालेगा, ठीक है। बास्केटबॉल मतलब ऐसी बॉल जिसको बास्केट में डालना पड़ता है, बास्केट मतलब टोकरी टाइप की जो आपने देखी थी, ऐसे टाइप की टोकरी रहती है, ठीक है, और ये जाली उस पर रहती है, ठीक है, तो इसमें बॉल को डालना पड़ता है, इसको बोलते हैं, ठीक है।
And the relay race just can not go on if nobody wants to pass the baton ठीक है, यहाँ पर ये बैटॉन क्या है? देखिए बैटॉन बोलते हैं जो इस लड़की ने हाथ पर ये पकड़ा हुआ है, डंडा जैसा आप कह सकते हैं, ये बैटन है, ठीक है, इसको रिले रेस कहते हैं, ठीक है। तो ये लड़की क्या कर रही है? दौड़ दौड़ के इसके पास, लड़के के पास देगी और लड़का फिर भागेगा, पास करेगा, है ना, पास करेगा फिर भागेगा। मतलब कहने का मतलब ये है, ये रिले रेस पूरी कब होगी? जब एक दूसरे को पास कराएँगे, बैटन को पास करेंगे, इस डंडे को पास करेंगे और फिर ये खेलेंगे। अकेले काम ये नहीं हो सकता है, ठीक है। तो वही वाली बात है जैसे बास्केटबॉल में हो रहा है, आपस में हेल्प करके, आपस में खेल कर, वैसे ही बैटन में या रिले रेस, इसको रिले रेस बोलते हैं, ठीक है, जिसमें एक डंडे को पास कराते हैं। जैसे मैंने आपके पास दिया, उसने उसके पास दिया, तो ऐसे करके रेस होती है, ठीक है। If nobody wants to pass, अगर कोई इसको पास ना करना चाहे तो ये खेल नहीं खेल सकते हैं, तो हार जाएँगे, ठीक है। तो आपस में क्या होगा, एक यूनिटी इसमें नहीं बनेगी और एक टीम में यूनिटी का होना जरूरी है, आपस में हेल्प होती है। टीम वर्क क्या होता है, अच्छा होता है। जैसे आप इंटरवल में खेलते हैं ना बच्चों, इंटरवल में ग्रुप में खेलते हैं, आप कोई भी गेम खेलते हैं तो ग्रुप में खेलना चाहिए, है ना, अकेले से नहीं खेलना है, ग्रुप में खेलो और टीम वर्क उसमें कैप्टन होता है, हर चीज़ होती है, है ना, तो ग्रुप में हमें खेलना चाहिए, ठीक है। तो रिले रेस भी बिना ग्रुप टीम वर्क के पूरी नहीं हो सकती है और बास्केटबॉल भी नहीं खेल सकते हैं, क्रिकेट आप नहीं खेल सकते हैं, वॉलीबॉल आप नहीं खेल सकते हैं, ठीक है। लास्ट पैराग्राफ देखिए क्या लिखा हुआ है, वी आर, वी वर नहीं है यहाँ पर, वी आर है, ठीक है ना, वी और helping verb A R A R, जैसे यू के साथ आर लगता है, ठीक है। We are the parts that make up the whole, हम क्या हैं, एक छोटे छोटे पार्ट्स हैं, ठीक है, और बाद में क्या बनते हैं, बड़े बन जाते हैं। हम बड़े बन जाते हैं मतलब हम अकेले हैं और जब हम साथ में मिलते हैं तो हम क्या है, एक यूनिटी बन जाते हैं, ठीक है, पावर बन जाती है, है ना, मतलब पूरे हो जाते हैं, ठीक है। पहले अकेले थे, फिर अकेले खेला, फिर एक साथ खेला, ग्रुप में खेला, ठीक है ना। पहले एक आया खेलने, ये अकेला पार्ट है, और फिर ये होल कब बनेगा, जब इसके साथ क्या आएँगे और भी बच्चे खेलने के लिए आएँगे, मेकअप द होल, एक पूरा बन जाएगा, है ना। And we have got our eyes on a common goal, ठीक है, और हमारी आँखें जो हैं, हमारी आँखों का क्या है, एक ही कॉमन गोल है। अब यहाँ पर इसका मतलब क्या है, कॉमन गोल का मतलब क्या है, देखिए जैसे ये लड़का बास्केटबॉल में बॉल डाल रहा है ना, तो ये केवल इसका गोल नहीं है, इसका टारगेट नहीं है, केवल यही खेल रहा है क्या, नहीं, ये इस लड़की का भी टारगेट है, ये इस लड़के का भी टारगेट है, ये इस लड़के का भी है, या और भी यहाँ पर खेल रहे होंगे उनका भी है। मतलब सबका एक गोल है कि हमने इस बॉल को इस टोकरी में डालना है और हमने जीतना है, केवल इसका गोल नहीं है, ठीक है। इन सबका कॉमन गोल है और सबकी आँखें देखिए, आईज, सबकी आँखें इस गोल पर टिकी हैं कि बास्केट क्या, बास्केट के अंदर क्या चले जाए, बॉल चले जाए, और आपस में क्या करें, हेल्प करें, बिना हेल्प के बॉल नहीं जाएगी। तो सबका गोल क्या है, जैसे आप सबका गोल क्या है अभी, पढ़ाई करना, ठीक है। तो वैसे ही गेम में क्या होता है, सबका गोल जीतना, उस गेम को एक साथ खेलना, ठीक है। देखिए यही है ना यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद देखिए last second last line, sometimes it can be a big plus when you और a me become an us. कभी कभी ये क्या होता है, एक बहुत बड़ी चीज होती है, एक बहुत अच्छी चीज होती है। बिग प्लस मतलब एक चीज जुड़ जाती है, क्या यहाँ पर प्लस का मतलब कोई चीज जुड़ जाना है ना, कोई, कोई नई चीज हो जाती है या हो सकती है। यहाँ पर कैन भी लिखा है, समटाइम्स it can be, कभी कभार यह हो सकता है एक नई चीज क्या जुड़ सकती है। ये लास्ट लाइन इंपॉर्टेंट है, इसमें ये क्या हो जाता है, when you और me become an us, ठीक है। देखिए यहाँ पर आप और मैं जब क्या बन जाए, हम बन जाए, ठीक है। आप और मैं क्या बन जाए, हम बन जाए। कैसे, ये देखिए, जैसे आ, एक ए लड़की है जो खेल रही है, एक एम लड़का है, तो अभी तो ये अलग अलग हैं, ठीक है। खेलते समय आप कह सकते हैं खेलने से पहले, खेलने से पहले अलग अलग हैं, लेकिन जब एक टीम में ये काम कर रहे हैं तो ये सब जुड़ गए हैं आपस में, इनके साथ और भी बच्चे होंगे वो जुड़ जाएँगे। जैसे यहाँ पर देखिए एक ये लड़की है, ये वाली लड़की देखिए, एक ये लड़का है, तो ये अभी अलग अलग हैं, लेकिन एक टीम में जब काम करेंगे, जब ये खेलेंगे तो ये अस बन जाएँगे, मतलब हम बन जाएँगे, है ना। तो क्या बोलते हैं हम कि हम जीत गए, है ना। जब आप कोई खेल ग्रुप में खेलते हैं तो ऐसे बोलते हैं क्या कि मैं जीत गया, नहीं, हम जीते हैं, हम होना चाहिए, मैं नहीं होना चाहिए, है ना। हम जीते हैं तो बिकम एन अस मतलब हम बन जाते हैं, मैं और आप हम बन जाते हैं, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो आपके समझ में ये होगा। तो टीम कुल मिलाकर क्या है, एक ग्रुप में किया गया काम है, जो कि क्या होता है इसमें यूनिटी होती है, एकता होती है, हम गेम को जीतते हैं। और मैं और आप क्या बन जाते हैं इसमें, हम बन जाते हैं। सबका अलग अलग काम नहीं होता है, सबका यूनिट, सबका काम अलग हो सकता है, लेकिन एक गोल एक ही होता है, है ना। उसकी आँखें एक तरफ सबकी रहती हैं कि हमें ये काम पूरा करना है, ठीक है। यहाँ पर वर्ड्स है, न्यू वर्ल्ड है, मीनिंग वगैरह है, ठीक है ना। तो टीम वर्क का मतलब क्या है, combined effort of a group, एक ग्रुप के द्वारा कंबाइंड एफर्ट करना, एक साथ एफर्ट करना, ठीक है। जैसे एक लड़का ये है, एक लड़का ये है, एक लड़का ये है, और सब एक ही काम करेंगे खेल को जीतने का, चाहिए कोई भी खेल खेल रहे हैं। हुप मतलब जो बास्केटबॉल के ऊपर मैंने आपको बताया था, ये रिंग है, और ये टोकरी के ऊपर जो आपको मैंने रिंग बताया, फोटो में देखना। पासेस मतलब पास करना, मूव करना। रिले रेस मतलब एक रेस होती है, ठीक है, जिस पर एक डंडा जो लड़की ने पकड़ा था बैटन, उसको पास करना पड़ता है। एक दौड़ होती है केवल सिंपल से, जो बैटन लिखा हुआ है, बैटन शॉर्ट ट्यूब और stick carried in relay race, ठीक है। एक ट्यूब टाइप की, स्टिक टाइप की होती है छोटी सी, जिसको पकड़ के भागना पड़ता है, इसको बोलते हैं बैटन, ठीक है। तो आप इसको समझ गए होंगे, ये इस चैप्टर में आई हुई क्या है बच्चों, ये मीनिंग है। तो आप इनको क्या करें, याद करें, प्रश्नोत्तर करें आप इसके, ठीक है। और कुछ गेमों के नाम बताइए, ठीक है। कुछ ऐसे गेम्स बताइए जो ग्रुप में खेले जाते हैं, और कुछ ऐसे गेम्स बताइए जो अकेले खेले जाते हैं, मतलब अकेले एक मैं और दूसरी तरफ एक कोई और, ठीक है। तो कुछ ऐसे गेम्स के नाम बताइए, जैसे शतरंज है, तो चेस का गेम है, शतरंज बोलते हैं ना, शतरंज खेलते हैं, तो इसको ग्रुप में नहीं खेलते हैं, ठीक है। इसमें दो खिलाड़ी होते हैं, एक यहाँ बैठते हैं, एक यहाँ बैठते हैं। ये तो टीम वर्क नहीं है, क्योंकि मैं अलग खेल रहा हूँ, मैं अकेला हूँ इसमें, ठीक है, मेरा कोई हेल्प नहीं कर रहा है। लेकिन जैसे लूडो है, है ना बच्चों, आप लूडो खेलते हैं तो लूडो में क्या होता है, चार लोग खेल सकते हैं, दो एक तरफ, आ, दो एक तरफ, तो टीम में है, एक दो लोगों की एक टीम है केवल इसमें, है ना। तो ये भी एक टीम वर्क है, इसमें आप एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया, ठीक है बच्चों। तो इस पोएम को पढ़िए और एंजॉय कीजिए और सब बच्चों तक भेजिए। Thank you.